नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है अपने इस डिजिटल मंच पे। और आज के वीडियो में अपन बात करने जा रहे हैं जो अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा 11 अगस्त को पेपर हुआ था, उसकी सेकंड पेपर हिंदी और इंग्लिश की जो आंसर की अभी जारी की गई है, ऑफिशियल आंसर की है, उस पर चर्चा करेंगे। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और हिंदी और इंग्लिश का हुआ था, मिक्स में हुआ था ये हिंदी इंग्लिश, तो ऑफिशियल के हिसाब से इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है अपना। फर्स्ट क्वेश्चन है अमल और अम्ल शब्द युग्म दिए गए हैं, तो सही आंसर क्या होगा इसका? तो सही आंसर है इसका डी, बिना मेल अम्ल, और अम्ल यानी होता है तेजाब, तो तेजाब और बिना मेल के है मल, ठीक है, तो बिना मेल के और तेजाब, यह हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फिर एक क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ इंग्लिश का है, और इंग्लिश में ये दे रखा है, है कि select the most appropriate option the change the given degree of adjective in the sentence to its comparative degree in the following sentence without changing its meaning. मतलब अर्जुन, ये Arjun is the best boy in our class, ये दे रखी है ये एडजेक्टिव सुपरलेटिव डिग्री, इसको चेंज करना है अपनों बिना किसी सेंस के, और वो चेंज करेंगे कंपेरेटिव डिग्री, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा Arjun is better than any other boy in our class. तो कंपेरेटिव होती है, दो की तुलना में होती है, तो ए आंसर इसका सही हो जाएगा, दो का ए, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की थर्ड की तरफ, और थर्ड है लिस्ट वन और लिस्ट दे रखी है, सिनोनिम एंटोनिम पूछा है इस, तो एन एंटोनिम हो जाएगा थर्ड में बी। बी क्या बोल रहा है कि मैनिफिशिएंट का हो जाएगा तीन, और बी में हो जाएगा चार, सी में हो जाएगा एक, और होमोजीनियस हो जाएगा हेटेरोजीनियस। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ए में तीन, बी में चार, सी में एक और डी में दो, ये हो जाएगा सही आंसर। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, और फोर है अपराह्न शब्द निम्नलिखित में किसके लिए आता है, तो ऑप्शन नंबर डी में है बी, दोपहर के बाद का समय आ जाएगा। क्या आ जाएगा? दोपहर के बाद का समय आ जाएगा इसमें। और अब अपन आगे चलते हैं, अपन चार के बाद में है अपना question number five. Question number five है ये पैसेज दे रखा है, इसका सही आंसर वो देख लेते हैं अपन डायरेक्ट। तो इसमें जो फाइव है sequence, sequence of the following statements in their logical order and choose the most appropriate answer from the option below. तो फाइव में हो जाएगा सी, ये जो सबसे लंबा ऑप्शन है वो हो जाएगा C, it is then transported, ये हो जाएगा। फिर है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स की तरफ है, ये है, इसका सही आंसर हो जाएगा ए, केरला केसो प्रोडक्ट, ये हो जाएगा इसका सही आंसर। फिर है क्वेश्चन नंबर सात, और क्वेश्चन नंबर सात में भी ए हो जाएगा एक सही आंसर ए हो जाएगा। इसमें देख लेना आप अपने हिसाब से कि मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर, तो ये हो जाएगा the raw material is costly and craft of weighing them is labour, तो ये हो जाएगा सही आंसर। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ, और क्वेश्चन नंबर आठ है, इसमें हो जाएगा बी, बी हो जाएगा a six feet long plane, इसमें आठ में बी। फिर है question number nine, the Kilimangalam met is its likely, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नाइन में A, more than twenty five year. फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन दस की तरफ चले तो आप सभी साथियों से निवेदन है कि अगर आप चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के पैसे भी नहीं लगते हैं, आपको पता हो तो भूल जाते हैं अपन आंसर की में। तो फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो आप, करना चाहो, और अगर आप ट्विटर पर हो तो ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं आगे, अयादि संधि किस संधि का एक प्रकार है, तो दस नंबर है उसमें हो जाएगा अयादि संधि है, वो स्वर संधि का उदाहरण है। फिर बात करें ग्यारह नंबर कि गजेटेड हॉलीडे का क्या अर्थ होता है, तो इसका हो जाएगा राजपत्रित अवकाश, बी इसका सही आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं अपन ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर, ट्वेल्व है, select the option that is normally not a feature of formal letter. Formal letter का कौन सा इसमें पार्ट नहीं है, तो इसका हो जाएगा कोटेशन, ये इसका पार्ट नहीं है, बाकी सभी इसके पार्ट हैं। आगे बात करते हैं अपन थर्टीन क्वेश्चन, और थर्टीन क्वेश्चन ये रहा, लिस्ट एक, सूची एक और सूची दो को मिलाना है। इसमें अंग्रेजी शब्द दे रखे हैं, उधर समानार्थी शब्द दे, दे, दे रखे हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह के अंदर है बी, बी का मतलब ये है होनोरेरियम का मतलब होता है मानदेय, और फिर है इलिसिएट का मतलब होता है निषिद्ध, और फिर दे रखा है एक्सवेक्शन का मतलब होता है ए, और ग्रेजुएटी का मतलब उपदान, ये हो जाएगा तीन चार एक दो, ये सही आंसर है इसका। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन है निम्नलिखित में से सुर मतलब सूर, सूरवीर वाला हो जाएगा और सूर्य यानी ये हो जाएगा देवता, तो इसमें चौदह नंबर में है ए, सूर्य यानी वीर और ये हो जाएगा देवता। ठीक है, फिर है fifteen, fill in the blank with the most appropriate preposition from the option given below. There is a long queue of people, इसमें वो फिल करना है प्रीपोजिशन, इसका सही आंसर हो जाएगा C at the, at the post office, C इसका सही आंसर हो जाएगा।
फिर है सिक्सटीन, विवाह या गुटबाजी से अलग रहने वाला वाक्यांश के लिए सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तटस्थ, सी आ जाएगा इसका सही आंसर। क्या आ जाएगा? सी। ठीक है, सिक्सटीन में सी हो जाएगा। फिर बात करते हैं सेवनटीन की तरफ चलते हैं, आपको सेवनटीन की तरफ ले चलते हैं। और सेवनटीन की तरफ क्वेश्चन है अपना सेवनटीन, ये मुहावरा देर का, इसका सही अर्थ हो जाएगा सेवनटीन में बी, सेवनटीन में बी हो जाएगा, एक में तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा बी में एक हो जाएगा, सी में चार हो जाएगा और डी में दो हो जाएगा। ये जो आपके ऑप्शन है ये आप इसमें देख सकते हो, दो है। फिर चलते हैं एटीन, वही मैच द फॉलोइंग है, सूची एक दे रखी है, समास दे रखा है, विशेषण दे रखा है। तो एटीन के अंदर है सी, सी का मतलब है कि एक में चार है, बी में दो है और सी में तीन है और डी में एक है। ये हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा इस समास वाले में। फिर बात करते हैं नाइनटीन, नाइनटीन के अंदर है इंग्लिश का दे रखा है मोस्ट अप्रोप्रिएट और प्रीफिक्स ग्रेडेड, इसका प्रीफिक्स हो जाएगा बी अप, ग्रेड अप हो जाएगा, तो ये सही आंसर है इसका। फिर आगे बात करते हैं अपन ट्वेंटी, ट्वेंटी के अंदर वही पर्यायवाची शब्द दे रखा है, सूची एक और सूची दो से मिलान करना है। और ट्वेंटी के अंदर है अपना डी, डी का मतलब हो गया एक में तीन, फिर है बी में ए और सी में दो, अच्छा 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट, बी में एक है, उल्लू कोशिक हो जाएगा, का का हो जाएगा, पिसुन हो जाएगा और ये चार का चार हो जाएगा। तो तीन एक दो चार ये हो जाएगा इसका सही आंसर, ट्वेंटी में डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं अपन ट्वेंटी वन, चलना और चलाना शब्द दे रखे हैं तो इसका सही उदाहरण कौन सा होगा सबसे उपयुक्त? ट्वेंटी वन में है डी, यौगिक क्रिया, किसका उदाहरण है ये? चलना और चलाना, तो ये यौगिक क्रिया का उदाहरण है ये। ठीक है, फिर चलते हैं twenty two, fill in the blank choose the appropriate article. Article का क्वेश्चन है, I think it is going to rain, do you have, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ए रेन कोट हो जाए, a rain coat I can borrow for a couple of hours. ठीक है, फिर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में आ जाएगा निम्न में से कौन सा शब्द ए उपसर्ग से निर्मित नहीं है, तो ट्वेंटी वन में होगा सी, अपराध नहीं अप है, इसमें क्या अपराध जैसे अधर्म, तो इसमें अप हो जाएगा उपसर्ग, तो इसलिए नहीं है ये पूछा है। फिर ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर के अंदर है लिस्ट एक और लिस्ट दो दे रखी है, ट्वेंटी फोर के अंदर और को ट्वेंटी फोर के अंदर है लिस्ट एक और लिस्ट दो दे रखी है, और किसका दे रखा है ये, ये दे रखा है अपन को, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, डी आ जाएगा इसमें, एक में तीन आ जाएगा और बी में चार आ जाएगा, सी के अंदर एक आ जाएगा और ब्लूटूथ ये आ जाएगा। तो तीन चार एक दो ये सही आंसर है इसका, डी ऑप्शन दे रखा है इसका सही। ट्वेंटी फाइव की तरफ ले चलते हैं आपको सीधा, और ये रहा आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी फाइव। निम्नलिखित में से अशुद्ध लिखित शब्द कौन सा है? तो ट्वेंटी फाइव में ए उदम, इसमें बड़ा उ आएगा, ठीक है, ए आ जाएगा। ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन सा है? तो ट्वेंटी सिक्स में ए, इसमें भी क्या है ए, प्रादुर्भाव हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन में है कि उन्हें नियुक्ति का प्रस्ताव भेज दिया गया है, वाक्य का सही अंग्रेजी रूपांतरण क्या होगा? तो इसमें हो जाएगा offer of appointment has been sent to him, A इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर है ट्वेंटी एट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसमें पूछा है कि fill in the blank sentence below, तो इसमें ये है सब्जेक्ट, ये टेंस का है, तो by the end of twenty eight में हो जाएगा will have been, D आ जाएगा, इसमें क्या आ जाएगा डी, इसमें आ जाएगा डी। दोबारा अब एक बार वो देख लें, डी आ जाएगा। By end of the I will have doing this job six year for six year, ठीक है। आगे चलते हैं ट्वेंटी नाइन की तरफ, और ट्वेंटी नाइन की तरफ क्या बोल रहा है, इसमें आपको करना है रिपोर्टेड स्पीच है, the inter interviewer asked him can you use a computer, तो ट्वेंटी नाइन में आ जाएगा ए, ट्वेंटी नाइन में ए, ए आ जाएगा सही आंसर। फिर बात करते हैं अपन ट्वेंटी थर्टी की तरफ, लिस्ट एंटोनिम पूछ, पूछा है, लिस्ट एक और लिस्ट दो दे रखी है, और ट्वेंटी के अंदर आ जाएगा आंसर डी। डी के अंदर क्या बोल रहा है, एक में अबेंडेंट स्केयर हो जाएगा और बी के अंदर थर्ड आ जाएगा, सी में फोर्थ आ जाएगा और ये आ जाएगा सी। तो ये आ जाएगा दो तीन चार एक, दो तीन चार एक, डी ऑप्शन जो है ये इसका सही आंसर है थर्टी का। फिर बात करते हैं अपन थर्टी वन, और थर्टी वन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, लक्ष्य और लक्ष्य सदयुग्म के संगत अर्थ है, तो ये हो जाएगा बी। अच्छा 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 अच्छा, इसका ये देना है, बी का मतलब हो गया सी और ई, सी एक मिनट, सी और ई हो जाएगा ये, तो सी और इधर दे रखा है, सी और ई बी में दे रखा है, ठीक है। ये फिर पैसेज आ गया, इसका डायरेक्ट अपन क्वेश्चन देखते हैं। ये पैसेज है, आप देख लेना एक बार, कम फेब्रुअरी लव और something like it is in the air, ये पैसेज है, तो इसका अपन आंसर ले चलते हैं डायरेक्ट थर्टी टू की तरफ। थर्टी टू के अंदर ऑप्शन हो जाएगा इसका डी आंसर सही है, थर्टी थ्री के अंदर डी है और थर्टी फोर के अंदर भी डी दे रखा है, तो जो ये आप देख लेना कहीं गलत ना हो आपके, डी है तीनों के अंदर डी है, thirty two, thirty three, thirty four सबके तीनों के अंदर डी है। फिर बात करें थर्टी फाइव और थर्टी फाइव के अंदर है बी, इसके अंदर बी आएगा इसका सही आंसर जो है, ठीक है। अब बात करते हैं अपन थर्टी सिक्स की तरफ, लिस्ट एक और लिस्ट फर्स्ट और सेकंड दे रखी है और इसमें आपको मैच करना है, तो इसका थर्टी सिक्स का हो जाएगा डी। डी के अंदर क्या बोल रहा है, ए में सेकंड, ठीक है, और बी के अंदर थर्ड आ जाएगा, ठीक है, सी के अंदर फोर्थ आ जाएगा और ये डी वन आ जाएगा इसके अंदर, टू थ्री फोर वन आ जाएगा इसके अंदर थर्टी के थर्टी सिक्स। फिर है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन के अंदर आ जाएगा थर्टी सेवन बी, इसमें आ जाएगा ये किसका है, टेंस का है, तो बी आ जाएगा will have completed of the poem by November next year she will have completed, B आ जाएगा थर्टी सेवन में। फिर बात करें अपन सेवन और थर्टी एट की तरफ, थर्टी एट की तरफ ले चलते हैं अपन। Kerala is the greenest state in India, और ये स्टेटमेंट है comparative degree from provided of the, तो इसका सही हो जाएगा थर्टी एट का A, no other state in India greener than Kerala, comparative degree में इसको चेंज करना था। फिर है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन के अंदर अपन ले चलते हैं जो हिंदी का है, जो केंद्र से हटकर दूर जाता हो उसको बोलते हैं अपन केंद्र अपसारी, ए हो जाएगा सही आंसर। फिर है चालीस, पर्यायवाची शब्दों के संदर्भ में असंगत विकल्प का चयन कीजिए, तो चालीस के अंदर है बी, चंद्रमा, हिमांशु, हिमकर, राकेश। सही विकल्प कौन सा है, तो चंद्रमा के तीनों के तीनों सही है। नहीं नहीं नहीं, देखो इसमें दे रखा है चालीस में बी, बी का मतलब ये है सी और डी, सी और डी हैं वो सही है, सी भी सही है और डी भी सही है, ठीक है, सर्वाधिक उपयुक्त, तो सी और डी इसमें दे रखा है, चालीस का बी दे रखा है आपको, ठीक है। फिर बात करते हैं फोर्टी वन, और फोर्टी वन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या कह रहा है, select the most appropriate option to fill in the blank by using the correct degree of adjective. I think the mango is fruit I can have as many of four at time. तो फोर्टी वन के अंदर आ जाएगा डी, ए डिलीशियस आ जाएगा इसके अंदर डी, ठीक है। फिर है फोर्टी टू, और फोर्टी टू के अंदर बोल रहा है कि कार्रवाई, कोई कार्रवाई अपेक्षित नहीं है, इस वाक्य के लिए अंग्रेजी शब्द का सही क्या होगा, तो इसका हो जाएगा no action is necessary, A हो जाएगा इसका सही answer, no accessory, no action is necessary. बात करते हैं फिर थर्टी फोर्टी थ्री की तरफ, और फोर्टी थ्री की तरफ है इसका बी आ जाएगा। बी के अंदर क्या क्या दे रखा है, बी में है ए में थ्री दे रखा है, ठीक है, बी के अंदर फोर दे रखा है और सी के अंदर वन दे रखा है और डी के अंदर बी दे रखा है। तो फोर्टी थ्री के अंदर बी आंसर है इसका, बी ये फिर बात करते हैं 44 की तरफ, और 44 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। प्रीफिक्स दे रखा है, प्रीफिक्स दे रखा है वेट, वेट से पहले क्या लगेगा, तो इसके पहले लगेगा आउट, आउट वेट हो जाएगा, ठीक है। फिर बात करते हैं अपन 44 पे आ गए अपन, और 44 के बाद में 45 हिंदी का है और उपसर्ग का दे रखा है, एक तरफ उपसर्ग मैच द फॉलोइंग करना है आपको। और 45 का सही आंसर है आपके पास डी, डी बोल रहा है ए में डी, एक में चार है, बी में एक दे रखा है और सी में तीन दे रखा है और डी में चार दे, दो दे रखा है। तो चार एक तीन दो ये सही आंसर है इसका 45 का डी। फिर है 46, 46 है कि the, the worry communities through their most over the option, तो ऑप्शन में अपन को फिल करना है। 46 के अंदर आ जाएगा डी, रिप्टेड आ जाएगा ये, रिप, रिप्लेड डी आ जाएगा इसका। 47 और संज्ञा शब्द से विशेषण का संगत युग देखना है अपन को, 47 में ए, पशु से पार्श्विक हो जाएगा, ये विशेषण भी है और पशु संज्ञा है और ये विशेषण है। फिर है 48 अगस्त का समुद्र पान मुहावरे का अर्थ है, तो 48 के अंदर है सी, असंभव कार्य करना, 48 में सी। फिर है 49 और 49 आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ये बोल रहा है नी प्लस रज नीरज, यह शब्द नीलवेद की संधि है, तो बहुत ईजी है ये, 49 में हो जाएगा सी, विसर्ग संधि का उदाहरण है। फिर है 40, ये 50, 50 बोल रहा है सर्दी में उससे खेला नहीं जाता, किस वाच्य से संबंधित है, तो 50 के अंदर है अपने ए, बा वाच्य है। फिर है 51, 51 के अंदर है ये क्या बोल प्रीफिक्स करना है, इससे पहले प्रीफिक्स कंफर्ट, तो कंफर्ट का हो जाएगा सी, डिस्कम्फर्ट, कंफर्ट डिस्कम्फर्ट हो जाएगा। फिर है 52 और 52 आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इमली के पात पर बारात का डेरा, 52 हो जाएगा में ए, असंभव बात ए हो जाएगा। फिर है 53, 53 बोल रहा है आपको हिंदी ट्रांसलेट करना है कि she own her success to my support, तो 53 के अंदर हो जाएगा बी, उसकी सफलता का श्रेय मेरे सहयोग को जाता है, बी हो जाएगा इसका सही आंसर। और 54 के अंदर है, इसमें पूछा है conjunction to fill in the blank the following sentence, और इसमें 54 में है B, whether, whether or not my mother permit I am going to the movie hall, ये हो जाएगा 55। और 55 आपकी स्क्रीन पर ये रहा, 55 है द सेलेक्ट अप्रोप्रिएट एंटोनिम, ये हाई, ये antonym it is a common, तो इसका एंटोनिम हो जाएगा और एंटोनिम है डी।
फैक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में पुस्तक पढ़ी जाती है, वाच्य भेद कौन सा है? तो फिफ्टी सिक्स के अंदर है सी, क्रम। पुस्तक पढ़ी जाती है, किसी के द्वारा तो पढ़ी जाती है। फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन है fill in the blank choose the suitable article from the option below. I take hour to reach my office, तो एन आ जाएगा, ए आ जाएगा, फिफ्टी ए आर्टिकल है, ए एन द. फिर है फिफ्टी एट और फिफ्टी एट का नारी, नारीश्वर का संधि विच्छेद क्या होगा? तो नारी प्लस ईश्वर होगा, इसका हो जाएगा सी, फिफ्टी एट में सी हो जाएगा, इसमें हो जाएगी दीर्घ संधि, ठीक है। आगे चलते हैं फिफ्टी नाइन में, और फिफ्टी नाइन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। और फिफ्टी नाइन हिंदी और अंग्रेजी वही पारिभाषिक शब्दावली है या प्रशासनिक शब्दावली है। कार्यालय ज्ञापन ऑफिस मेमोरेंडम होगा, और फिर है संकल्प रिजुलेशन हो जाएगा, प्रेस विज्ञप्ति प्रेस नोट हो जाएगा, परिपत्र सर्कुलर हो जाएगा। यह हो जाएगा फिफ्टी नाइन के अंदर बी, तीन एक चार दो सही आंसर हो जाएगा बी। सिक्सटी की तरफ ले चलते हैं आपको, सिक्सटी है, निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा नहीं है, और कौन सा मुहावरा नहीं है? उल्टी ये है, नाचने आवे आंगन टेढ़ा, ये लोकोक्ति है, सी सही आंसर सी है। सिक्सटी वन की तरफ आपको ले चलते हैं बिना किसी देरी के, और सिक्सटी वन क्या बोल रहा है, ये रहा सिक्सटी वन, सिक्सटी वन कहाँ गया, ये रहा। अनजान सुजान सदा कल्याण मुहावरा उपयुक्त अर्थ क्या होगा? तो यह हो जाएगा सी, मूर्ख और ज्ञानी सदा सुखी रहते हैं। फिफ्टी सिक्सटी टू के अंदर है ये पूछा है, बी हो जाएगा इसके अंदर हैव, फिफ्टी टू में बी हो जाएगा। मैनी रिसर्चर्स हैव, तो ये हो जाएगा हैव हो जाएगा, बी आ जाएगा इसके अंदर। और सिक्सटी थ्री के अंदर है विपरीत शब्द के लिए प्रयुक्त होने वाला समानार्थी शब्द कौन सा है? सिक्सटी थ्री के अंदर है बी, विलोम, विपरीत का विलोम होगा समानार्थी शब्द, विपरीत का विलोम सिक्सटी थ्री। फिर है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर ये रहा, select most appropriate the translation following the technical terms. Circular का परिपत्र होता है, ए हो जाएगा। प्रकाश का अंधकार हो जाएगा सिक्सटी फाइव में ए हो जाएगा, सिक्सटी फाइव में ए, प्रकाश का अंधकार ए हो जाएगा, ठीक है। फिर चलते हैं सिक्सटी सिक्स की तरफ, select the most appropriate option, transform given sentence into reported speech. The traffic policeman said to him show me your driving licence. Sixty six में हो जाएगा सही आंसर डी, डी आ जाएगा इसका सही आंसर। और आगे चलते हैं सिक्सटी सेवन की तरफ ले चलते हैं आपको सीधा, और ये रहा sixty seven, select the most appropriate option, add the correct suffix, suffix add करना है फ्रेज, और सिक्सटी सेवन का सही आंसर है ए, वर्ती हो जाएगा ए।
सिक्सटी एट के अंदर है most appropriate verb to fill in the blank following sentence, neither she और नोर, आइदर और नोर, नाइदर नोर, इनके बाद में जो बाद वाला सब्जेक्ट था उसके अनुसार होगी। आई के साथ एम लगेगा, ए आ जाएगा इसका सही आंसर, क्या हो जाएगा ए एम। फिर है सिक्सटी नाइन और सिक्सटी नाइन है select the most appropriate word from the option provided to fill in the blank in the given sentence. I am not Khalistan to a steaming hot cup of coffee after dinner. Sixty nine में आ जाएगा बी। फिर है सेवेंटी, सेवेंटी के अंदर बोल रहा है most appropriate option to fill in the blank, she accepted the job, तो सेवेंटी के अंदर हो जाएगा B, in spite of the low salary के बावजूद, लो सैलरी के बावजूद भी मैं एक्सेप्ट की मैंने जॉब। सेवेंटी वन और सेवेंटी वन के अंदर है निम्नलिखित में से कौन कार्यालय पत्र का प्रारूप नहीं है, तो इसका हो जाएगा अधिसूचना परिपत्र अनुसूचना समीक्षा नहीं है, ए हो जाएगा सेवेंटी वन में ए, अनुसमीक्षा इसका भाग नहीं है। Seventy two select the option that is the most appropriate substitution for the statement given below, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेवेंटी टू के अंदर ए रेडिकल। फिर है seventy three fill in the blank in the statement below, choose the most appropriate word from the option given, वो सेवेंटी थ्री के अंदर आ जाएगा अपना A F A R further. फिर है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर के अंदर है अपना हिंदी का है निम्नलिखित में से अशुद्ध लिखित वाक्य कौन सा है, तो सेवेंटी फोर में हो जाएगा सी, मैंने कविता सुनाया। फिर है सेवेंटी फाइव अधिकारियों के लिए प्रयुक्त होने वाला संबोधन कौन सा है, सेवेंटी फाइव में डी श्रीमान, अधिकारियों के क्या लगता है श्रीमान लगता है। फिर है सेवेंटी सिक्स सूची वन और सूची सेकंड को मिलाना है आपको, एक तरफ पद दे रखा है एक तरफ समास दे रखा है, तो इसका देशभक्त सेवेंटी सिक्स में हो जाएगा सी। सी क्या बोल रहा है, ए में थ्री आ जाएगा साहब और बी में दो आ जाएगा, ठीक है दोपहर, सी में चार आ जाएगा और डी में द्वंद्व आ जाएगा शिव पार्वती, तो सी आ जाएगा इसका सही आंसर समास वाले में। सेवेंटी सेवन में दे रखा है आपको, लिस्ट दे रखी है, ये चेक करना है आपको, ये प्रीफिक्स दे रखा है इधर, और इसका सही आंसर आ जाएगा आपने सेवेंटी सेवन में आ जाएगा डी।
Three two one four, three two one four आ जाएगा सही आंसर, थ्री टू वन फोर। आगे चलते हैं सेवेंटी एट, और सेवेंटी एट के अंदर वही संधि दे रखी है, सूची दे रखी है। गणेश में गुण संधि है तो तथा पी तथा प्लस पी प्रति प्लस एक यण संधि है। सदैव वर्दी संधि है तो बच्चा क्या फिर तथा पी ये आ जाएगा आपका सेवेंटी एट के अंदर। बी बी सही ऑप्शन आ जाएगा। पहले में दो, दूसरे में तीन, चौ तीसरे में चार, पाँच, चौथे में ए, दो तीन चार एक, बी ऑप्शन सही है। फिर है सेवेंटी नाइन, डेट लिखने का सही तरीका कौन सा है, तो सेवेंटी नाइन में ए, एक इसका सही आंसर है। और एटी है फिर select the most appropriate transform, most of the class is reading JK, तो एटी के अंदर हो जाएगा सही आंसर ए। ठीक है, आगे अपन चलते हैं फिर और आगे चलते हैं एटी वन की तरफ। और कौन से में लक्ष्मी पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो ये पांच दे रखे हैं, इनमें से कौन से में नहीं है, तो एटी वन में सही आंसर हो जाएगा ए। ए में है आपके बी और डी के अंदर नहीं है पूछा है आपको। देखो बी और डी के अंदर नहीं है, इसका मतलब ये है बी जो है महाश्वेता ये भी नहीं है, और डी जो है वागीश ये सरस्वती का है ये, तो ये नहीं है। बाकी सब इंदिरा है, हरिप्रिया है, भार्गवी है, ये सब लक्ष्मी के पर्यायवाची हैं। ठीक है, एटी टू की तरफ ले चलते हैं आपको, और एटी टू है आपका most option to fill in the blank with the correct form of verb. Vijaya is my best friend, eighty two, और एटी टू के अंदर है डी, डी का मतलब है have been knowing हो जाएगा डी। फिर है एटी थ्री, और एटी थ्री है शीतोष्ण में समास कौन सा है, एटी थ्री के अंदर है समास है, इसमें द्वंद्व में द्वंद्व समास है। ठीक है, आगे चलते हैं एटी फोर, एटी फोर की तरफ ले चलते हैं आपको। मैच द अंडरलाइन ये दे रखा है आपको, और इसको लिस्ट एक से लिस्ट दो मैच करनी है। एटी फोर में ए आ जाएगा, ए का मतलब ये है एक में चार आ जाएगा, बी में तीन आ जाएगा, और सी में एक आ जाएगा, और डी में दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से आ जाएगा चार तीन एक दो, ए ऑप्शन सही है इसका। आगे चलते हैं एटी फाइव, और एटी फाइव की तरफ ले चलते हैं आपको, और एटी फाइव की तरफ के बाद में है आपके एटी फाइव, एटी फाइव क्या बोल रहा है, most transform given sentence into reported speech है। Ram said I work with a Japanese company last month, तो एटी फाइव के अंदर हो जाएगा सी, सी इसका सही आंसर है। एटी सिक्स की तरफ ले चलते हैं आपको, 86 है select the most appropriate option, और आपको इसमें सही करना है कि एरर देखना है कौन से में एरर है। तो 86 का सही जवाब है बी। बी का मतलब है ओनली सी, सी के अंदर इसमें एरर है, बाकी और किसी में एरर नहीं है। तो आगे चलते हैं, आपको 87 की तरफ ले चलते हैं क्वेश्चन। 87 जो है वो बोल रहा है कि अजय कल अवश्य आएगा, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। तो अजय अवश्य आएगा तो ये आ जाएगा Ajay will definitely come tomorrow, तो ये हो जाएगा बी, इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं 88 और 88 में है हिंदी का है लुप्त का विलोम शब्द क्या होगा, इसका हो जाएगा प्रकट। फिर है 89 फैलाव में प्रत्यय कौन सा है, आओ प्रत्यय हो जाएगा इसमें बी। और 90 में है D, would have been, D आ जाएगा इसका सही answer by this next week. तो 90 में डी है, ये देख लेना आप। फिर बात करते हैं 91 और 91 ये रहा आपकी स्क्रीन पे, इसको मैच करना है। वाक्यांश के लिए एक शब्द है तो 91 के अंदर हो जाएगा बी, बी हो जाएगा 2 3 4 1, 2 3 4 1, ये हो जाएगा इसका सही आंसर। फिर है 92, 92 में है सी, मच मच शॉपिंग आ जाएगा इसमें, वुड सी आ जाएगा इसमें। फिर चलते हैं 93 और 93 ये रहा। निम्नलिखित में कौन सा इत प्रत्यय से निर्मित शब्द है, इत प्रत्यय 93 के अंदर है ए अंकित। फिर 94 निम्नलिखित शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, 94 में ए शेर को देखकर उसके प्राण सूख गए। फिर है 95 और 95 के अंदर है बी, 95 में बी आ जाएगा इसका। फिर है 96 में आ जाएगा बी कृत्रिम, नरसिंह विलोम शब्द कृत्रिम हो जाएगा। फिर है 97 और 97 बोला है select the most appropriate option to fill in the blank when the offer, तो इसका हो जाएगा 97 में बी टेंडर, टेंडर बोलते हैं इसको, ठीक है। फिर 98 और 98 में भी क्या हो जाएगा बी, साधु ने एक पुस्तक खरीदा, निम्नलिखित अशुद्ध वाक्य है। फिर है 99 निम्नलिखित में से कौन शब्द वर्तनी शुद्ध वाक्य है, तो ये हो जाएगा बलिष्ठ, बी हो जाएगा। फिर है 100 आदि शब्द का अर्थ है इसमें पहला आदि का क्या हो जाएगा 100 में बी। फिर है 101, 101 और 101 की ज्वारी करते हैं आपकी। 101 में निष्कर्ष शब्द को किस अर्थ में प्रयोग करता है, निष्कर्ष का मतलब होता है सारांश, ए। फिर है 102 निम्नलिखित कौन सा उपसर्ग युक्त शब्द नहीं है, तो 102 में बी भिक्षुक नहीं है। फिर है 103 select the most appropriate alternative to fill in the blank the following sentence, I like swimming large river, 103 के अंदर है ए एक्रोस, ए है ए, एक्रोस। फिर है वन हंड्रेड फोर, एक सौ चार निम्न में कौन सा प्रत्यय का उदाहरण है? तो एक सौ चार में हो जाएगा ए फलित, ये प्रत्यय का उदाहरण है। फिर एक सौ चार के बाद अपन आपको ले चलते हैं एक सौ पाँच की तरफ, सूची एक और सूची दो है, मुहावरे है और इसमें एक सौ पाँच में हो जाएगा आपका सही आंसर है बी। बी का मतलब है तीन एक चार, तीन एक चार और तीन, नहीं चार का चार आ जाएगा ये। तो इसमें दोबारा देखते हैं, बी है एक सौ पाँच में बी आएगा, तीन एक चार दो, तीन एक चार दो, एक सौ पाँच में बी है। फिर चलते हैं एक सौ छः और हिंदी अर्थ करना है इसका, तो ये हो जाएगा एक सौ छः के अंदर आपके साथ है ए, अनुकूल विचार के लिए सिफारिश की जाती है। फिर एक सौ सात वन सेवन जीरो और इसको चेंज करना है आपको पैसिव वॉइस में, I think the should have offered Hari the job, तो एक सौ सात के अंदर आ जाएगा आपका सही answer A, I think Hari should have been offered the job. ठीक है, आगे चलते हैं एक सौ आठ की तरफ और एक सौ आठ चलते हैं, सिनोनिम दे रखा है और एक सौ आठ के अंदर सही आंसर हो जाएगा ए। ए का मतलब है चार एक दो तीन, चार एक दो तीन, ए ऑप्शन सही आंसर है। फिर चलते हैं एक सौ नौ की तरफ और एक सौ नौ का सही आंसर है बी, पूर्वकालिक क्रिया। फिर एक सौ दस, आशा एक महीने से कार चलाना सीख रही है, एक सौ दस के अंदर एक महीने से, एक सौ दस में ए। फिर एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह सही आंसर है आपका डी। एक सौ बारह, चूज द एक सौ बारह है और ये बोल रहा है आपको choose the most appropriate conjunction fill करना है। You can not participate in the contest blank the blank you clear the interview. One one two में है ए अनलेस, वन वन टू एक सौ बारह में ए। एक सौ तेरह है, फिर एक सौ तेरह, एक सौ तेरह, एक सौ तेरह है और पैसिव वॉइस प्रो प्रोवर्ब है ये कहावत है, इसको आपको चेंज करना, hurry up so that you don't miss your class, और इसमें आ जाएगा बी। फिर एक सौ चौदह वन वन फोर असंगत युग्म में चयन करना है आपको और इसका है ए अनुस्मारक मेमोरेंडम होता है। फिर है एक सौ पंद्रह और एक सौ पंद्रह है ए नाहर, उरोज का पर्यायवाची नहीं है, नाहर नहीं है। फिर है एक सौ सोलह और एक सौ सोलह आपको दे रखा है कि वन वर्ड दे रखा है और वन वर्ड ए सी दे रखा है 116 में सी। फिर है 117 और I could not sleep, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। फिर है 118 और 118 के अंदर है आपके ए। दिया और हाथी 119 के अंदर हो जाएगा आपका सही आंसर। 119 और 120 देख लेते हैं, 119 के अंदर हो जाएगा ए। केवल ए और सी सही है। आवट प्रति से लगा हुआ कौन सा है, तो लिखावट है और बनावट है, ठीक है। फिर चलते हैं 120 और इसमें अब वो अंडरलाइन ये दे रखी है, इसमें चेंज करना है, इसका सही आंसर हो जाएगा 120 का बी। अब आगे ले चलते हैं आपको 121, 121 की तरफ और हिंदी का है वक्रता। वक्रता विलोम शब्द क्या होगा, तो ये हो जाएगा ऋजुता। फिर है चक्षु से जो श्रवण कार्य करता है सामाजिक पद होगा 122 में ए। फिर है 123, 123 के अंदर है कार्य एजेंडा कार्य सूची होती है ए। फिर है 124 और 124 है most appropriate option for the following question, तो एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस में हो जाएगा A, the sender's address that receiver, A हो जाएगा। 124 में ए दे रखा है आपका। 125 के अंदर बी दे रखा है बादल, पयोधर का अर्थ बादल होता है। और 126 तत्पुरुष समास के भेद हैं, 126 में ए, ए का मतलब होता है बी सी ए। और फिर है 127 मुद्रा का निम्नलिखित में कौन सा अर्थ नहीं है, 127 में हो जाएगा सी। और फिर बात करते हैं 128 और एक सौ पर्यायवाची शब्द दे रखा है। 128 के अंदर है ए, ए का मतलब है चार, और सिंह का व्याघ्र हो जाएगा चारू, वो चारू का हो जाएगा रम्य, और आनंद का हो जाएगा मोद। तो 4 1 3 2 ए ऑप्शन सही है इसका। फिर है 129 हिंदी इंग्लिश चेंज करना, वे सब, वे 129 वे सब अपने अपने काम में व्यस्त होंगे, 129 में हो जाएगा B, they will all be busy with their own work. फिर आगे चलते हैं 130, 130 में, और 130 सूची एक और सूची दो वाक्यांश है। 130 का सही आंसर है ए, 4 3 1 और 2, 4 3 1 2, ए ऑप्शन सही है।
एक सौ इकतीस कौन निम्नलिखित में से कौन नी प्रत्यय का उपयुक्त नहीं है? नी, तो एक सौ इकतीस के अंदर हो जाएगा सी, कतरनी नहीं है। और फिर है एक सौ बत्तीस के अंदर क्या बोल रहा है? एक सौ बत्तीस निम्नलिखित में उपसर्ग शब्द नहीं है, एक सौ बत्तीस में हो जाएगा ए, अध लिखा। फिर एक सौ तैंतीस fill in the blank with, तो most religious follow festival specific, एक सौ तैंतीस में हो जाएगा ए, राइट्स। और एक सौ चौंतीस तरफ ले चलते हैं आपको। एक सौ चौंतीस है सूची एक और सूची दो को मिलान कीजिए, क्रिया भेद है। और एक सौ चौंतीस के अंदर सही आंसर है आपका डी। डी का है चार एक तीन दो, चार एक तीन दो और एक, चार एक दो तीन, ये हो जाएगा आपका सही आंसर है एक सौ चौंतीस के अंदर डी। फिर आगे चलते हैं आपको one fifty, one three five, एक सौ पैंतीस और एक ईच ऑफ द स्टूडेंट्स, एक सौ पैंतीस का सही आंसर है बी, इज, बी आ जाएगा बी, डी नहीं है बी है इसका सही आंसर इज. फिर बात करें अपन आगे वन थर्टी सिक्स, एक सौ छत्तीस, इसका सही आंसर हो जाएगा ए। फिर है एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस के अंदर सी आ जाएगा प्रतिवादी। और एक सौ अड़तीस दशानन में समास है, दशानन बहु बी आ जाएगा एक सौ अड़तीस में। एक सौ उनचालीस के अंदर भी बी आ जाएगा, दिस में बी सुटेबल। और एक सौ चालीस के अंदर, एक सौ चालीस में आ जाएगा बी, बी का मतलब है बी सी डी। फिर है forty one, forty one, forty one में भी बी है, पत्थर और पहाड़। फिर है forty two, one forty two में आ जाएगा D, isn't Vijaya the new English professor. फिर है अपने एक सौ तैंतालीस और एक सौ तैंतालीस का सही आंसर है बी, निरीक्षण, क्या हो जाएगा निरीक्षण, बी हो जाएगा सही आंसर। और फिर आपको ले चलते हैं एक सौ चौवालीस और एक सौ चौवालीस के अंदर है प्रीवियस, इसका एंटोनिम बताना है आपको, एंटोनिम बताने के लिए सही होगा एमिएबल हो जाएगा इसका। एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस में हो जाएगा बी, डियर सर या डियर मैम होता है। और एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस सही आंसर हो जाएगा बी। और एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस में हो जाएगा ए, ओनली बी, बी के अंदर क्या है, इसमें गलती है तो ए आ जाएगा सही आंसर। फिर ले चलते हैं आपको एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस में है बी, निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? घर पहुंचकर उसने चांस चैन की सांस लिया लिया आएगा। फिर एक सौ उनचास निम्नलिखित में से कूट शब्द का अर्थ नहीं है, एक सौ उनचास में आ जाएगा डी, कायदा नहीं है। और लास्ट इस पेपर का एक सौ पचास है, टैकीटन का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? एक सौ पचास में हो जाएगा ए। तो ये थी आंसर की फर्स्ट सेकंड पेपर की। वीडियो कैसा लगा, यहाँ तक पहुँच चुके हो, वीडियो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी चैनल टेलीग्राम से इनसे आप जुड़ सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो में, जब तक जय हिंद जय भारत।